Namaskar doston, मेरी YouTube channel technical Jugaad में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, आज हमारे पास ये एक सूर्या कंपनी का tubelight choke है। तो दोस्तों, आज हम इसको रिपेयर करना सीखेंगे। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कि ये एक छत्तीस वाट का tubelight choke है और इसे परचेज किए हुए लगभग आज से तीन साल हो चुके हैं। और ये देखिए आप यहाँ पर सेलर द्वारा इस पर डेट लिखी गई थी जब ये खरीदा था। तो दोस्तों, ये वाटर डैमेज हो चुका है, तो आप इसकी कंडीशन को देख सकते हैं। इसके अंदर से बिल्कुल ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। और आप इस दूसरी प्लेट पर भी देख सकते हैं कि इसके ऊपर से ये बिल्कुल ब्लैक ब्लैक हो चुका है। तो ये वाटर के कारण, इसमें इस पार्किंग के कारण ये हमारा बोर्ड ख़राब हो चुका है। तो आप बोर्ड की कंडीशन को भी देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस प्रकार से ख़राब हो चुका है। तो ये देखिए दोस्तों, ये डायोडों पर भी इसमें वाटर के कारण काई जम गई है और यहाँ पर वाटर से जंग के कारण ये कि सिरामिक कैपेसिटर में भी इसका एक टांग टूट चुका है। तो दोस्तों, और पीछे की साइड में से आपको दिखा दूं तो इस बोर्ड की बहुत बुरी कंडीशन है। तो चलिए दोस्तों, आज हम इसको रिपेयर करना सीखेंगे और जानेंगे कि इस बोर्ड को किस प्रकार से रिपेयर किया जाता है और इसमें प्रॉब्लम कहाँ आई है। तो चलिए दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो में और वीडियो को अंत तक देखिए, जिससे कि आपको पता लगे कि इस, इसको हमने किस प्रकार से रिपेयर किया है। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ कहाँ पर आ रही है। तो सबसे पहले हम सभी कंपोनेंट्स को चेक करेंगे। तो दोस्तों, इसमें इस प्रकार के बोर्डों में सबसे ज़्यादा ख़राब आने वाली चीज़ें मैं आपको पहले बता दूं कि इसमें सबसे ज़्यादा ख़राब तो इसके जो ये दो ट्रांजिस्टर है, ये सबसे पहले यही ख़राब होते हैं। और अगर ये ट्रांजिस्टर ख़राब नहीं है तो इसका फ्यूज ख़राब हो सकता है। ये ये फ्यूज है तो मुझे फ्यूज में भी शंका लग रही है, तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये फ्यूज भी जला हुआ दिखाई दे रहा है। और अगर फ्यूज भी ख़राब नहीं है तो ये जो चार डायोड लगे हुए हैं उनमें से कोई डायोड ख़राब हो चुका है। और दोस्तों, जब ये डायोड और फ्यूज सही है तो हंड्रेड परसेंट ये हमारे ट्रांजिस्टर ही ख़राब हो जाते हैं। और ट्रांजिस्टर ख़राब होने के बाद में जो पीछे से ये एस एम डी रेसिस्टर लगे हुए हैं, इनमें से भी बहुत कुछ ख़राब हो जाते हैं। तो दोस्तों, जिस प्रकार से रेसिस्टर मुझे दिखाई दे रहे हैं, तो रेसिस्टर तो लगभग सभी ठीक दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार से तो मेरे हिसाब से ये ट्रांजिस्टर ठीक है, कमी इनमें ही है, या तो फ्यूज में या इन डायोड में। तो चलिए आज हम देख लेते हैं कि इनमें खराबी कहाँ आई है। तो चलिए मैं मल्टीमीटर से पहले इन ट्रांजिस्टरों को और डायोड और फ्यूज आदि को मैं टेस्ट कर लेता हूँ। और साथ ही में जो ये एक हमारा सिरामिक कैपेसिटर कितनी इसमें एक टांग टूट गई है, इसको भी हम रिप्लेस कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं सब सभी को टेस्ट कर लेता हूँ। टेस्ट करने से पहले मैं इसे पहले पेट्रोल से अच्छी तरीके से धो लेता हूँ, जिससे कि ये हमारी पीसीबी थोड़ी अच्छी दिखने लगे और इसके प्रिंटों में कुछ सफाई हो जाए, जिसके कारण ये अगर इसमें दोबारा पावर सप्लाई दे तो इसमें कोई स्पार्किंग की वजह ना हो।
तो ये देखिए दोस्तों, हमने पीछे से इसको पेट्रोल से अच्छी तरीके से साफ कर लिया है और आप लोग देख सकती है कितनी क्लियर दिख रही है। तो इनमें से एक भी रेसिस्टर मुझे ख़राब नहीं लग रहा है। तो उसी प्रकार से मैं इस साइड में से भी इसमें जहाँ जहाँ पर ये वाटर डैमेज है वहाँ से पेट्रोल से अच्छी तरीके से साफ कर लूँगा। तो दोस्तों हमने इसको अच्छी तरीके से साफ कर लिया है। चलिए अब कंपोनेंट्स को चेक कर लेते हैं कि इसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स ख़राब है। तो सबसे पहले हम फ्यूज को चेक करेंगे, क्योंकि इसमें सत्तर अस्सी परसेंट फ्यूज ही ख़राब होता है और फ्यूज अगर ख़राब नहीं होता है तो उसके बाद में हमारे ट्रांजिस्टर ख़राब होते हैं और ट्रांजिस्टर और ये डायोड इन तीनों में से ही ख़राब हो जाते हैं। और, और दोस्तों इसमें से ऐसा कोई कंपोनेंट नहीं है जो जल्दी से ख़राब हो, तो इनमें इन, इन तीनों को ही हम चेक करेंगे सबसे पहले। तो चलिए मैं मल्टीमीटर से आपको बता देता हूँ कि इसको किस प्रकार से चेक करना है। तो दोस्तों मल्टीमीटर को हमें कंटिन्यूटी मोड पर लग सेट करना है। तो आप लोग देख सकते हैं ये इसका नीचे वाला जो ये चिन्ह होता है वाईफाई की तरह, तो इसी पर ही हमको इस मल्टीमीटर को सेट करना है। तो दोस्तों मल्टीमीटर में हम दोनों प्रोब्स को आपस में टच करते हैं तो इसमें बीप की साउंड सुनाई देती है, आप लोग देख सकते हैं। तो हम सबसे पहले हमारी इस रेसिस्टर को चेक करेंगे। तो अगर ये रेसिस्टर में बीप की साउंड आ रही है तो ये रेसिस्टर सही है, और अगर इसमें कंटिन्यूटी नहीं आ रही है तो ये रेसिस्टर खराब है। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहला हमारा रेसिस्टर ही खराब है। तो हम सबसे पहले इस रेसिस्टर को यहाँ से रिप्लेस कर देंगे और इसकी जगह कोई दूसरा वन ओम का रेसिस्टर लगा देंगे। तो ये एक फ्यूजेबल रेसिस्टर है। तो चलिए अब इन चारों डायोड को भी हम चेक कर लेंगे। डायोडों में आपको मैंने पहले भी बताया था पहले पिछले वाले वीडियो में कि एक साइड में रीडिंग आती है और दूसरी साइड में रीडिंग नहीं आती है। और अगर ये और अगर डायोड में बजर बजता है तो डायोड खराब है। तो चलिए मैं पहले आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों हमारे चारों डायोड भी सही है और केवल अब ट्रांजिस्टर को और देखना है। जो ट्रांजिस्टर तो मुझे वैसे भी ठीक लग रहे हैं, क्योंकि अगर ट्रांजिस्टर खराब हो जाते तो हमारे ये पिछले वाले जो एसएमडी रेसिस्टर है उनमें से इनमें से आधे से ज़्यादा ख़राब हो जाते। तो दोस्तों ट्रांजिस्टर को हमें जो हमारे मल्टीमीटर की जो ब्लैक पॉइंट है उसको ट्रांजिस्टर के बीच वाले हिस्से में रखेंगे और दोनों साइडों में देखेंगे। अगर रीडिंग आ रही है तो ट्रांजिस्टर सही है और रीडिंग नहीं आ रही है या कंटिन्यूटी मोड दिखा रहा है, कंटिन्यूटी दिखा रही है, डायरेक्ट बीप आ रही है, तो ये हमारे ट्रांजिस्टर भी खराब हो चुके हैं। तो चलिए मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ।
तो ये देखिए दोस्तों, इसमें रीडिंग आ रही है और दूसरी साइड में भी रीडिंग आनी चाहिए। तो इसमें भी रीडिंग आ रही है, तो ये हमारा ट्रांजिस्टर सही है। उसी प्रकार से इस दूसरे को भी देख लेते हैं। तो दोस्तों हमारे ये ट्रांजिस्टर भी सही है, इसमें केवल एक फ्यूज ही खराब और साथ ही में जो ये एक सिरामिक कैपेसिटर है ये इसका ख़राब है। ख़राब तो नहीं है लेकिन ये जंग के कारण इसकी एक टांग टूट चुकी है यहाँ से, तो हम इसको रिप्लेस कर देंगे। तो चलिए दोस्तों, हम पहले सबसे पहले इसके फ्यूज को यहाँ से हटाएंगे और उसकी जगह दूसरा लगा लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने रेसिस्टर दूसरा लगा लिया है। तो अब इसकी जगह दूसरा सिरामिक कैपेसिटर भी लगा लेंगे और फिर इस चौक को चलाकर देखेंगे कि ये चलता है या नहीं चलता। तो ये देखिए दोस्तों, हमने सिरामिक कैपेसिटर को भी चेंज कर लिया है। तो चलिए अब इसको टेस्ट कर कर देख लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इस बोर्ड में वायरिंग कर ली है और इसको ट्यूबलाइट के साथ अटैच कर लिया है और हमने एक सीरीज बोर्ड भी लिया है। तो हम इसी सीरीज बोर्ड के माध्यम से इसको चेक करेंगे। तो दोस्तों, किसी भी अप्लायंस को अगर हम रिपेयर करते हैं तो उसको सीरीज बोर्ड से ही चेक करना चाहिए। जो अगर उसमें कुछ और भी प्रॉब्लम होती है तो सीरीज बोर्ड उसको ख़राब नहीं होने देता है। तो चलिए दोस्तों, हम इस सीरीज बोर्ड से हमारे इस tubelight choke को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा ये tubelight choke बिल्कुल अच्छी तरीके से सही हो चुका है और हमारी ट्यूबलाइट अच्छी तरीके से जल रही है। आप लोग देख सकते हैं इसमें जो हमारा सीरीज लैंप है वो भी थोड़ा थोड़ा जल रहा है, इसका मतलब ये थोड़ा लोड ले रहा है। तो दोस्तों तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि हमने इस tubelight choke को किस प्रकार से रिपेयर किया। ये वाटर डैमेज होने के कारण भी इसमें ज़्यादा कोई खराबी नहीं थी, केवल एक फ्यूज की कमी थी और इसमें जो एक सिरामिक कैपेसिटर था जो वाटर के वाटर डैमेज के कारण उसकी एक एक साइड वाली लेग टूट गई थी, तो हमने उसको रिप्लेस किया। तो हमने दो कंपोनेंट्स को रिप्लेस करके इसे हमारी tubelight choke को repair कर लिया है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।